रड़ी गूर्णिंग मेरा नाम हरी कृष्ण कुछ वहा है और मैं मांड़ा खास से बिलोम करता हूं बेस्टीज मार्केटिंग प्राइबेल लिमिटेड में काम करता हूं और आज मैं एग्री टेनर हूं खेती के प्रोड़क्ट के बारे में मैं जानकारी देता हूं लोगों उसी बीज को मैंने इस खेत में बोया है और बीज-बोनेस के 4 घंटे पहले हम ने पर केजी बीज में गेहूं के 5 ml एग्री हूंक लिक्विड और 5 ग्राम एग्री प्रोटेक्ट से मैंने बीज को संसोधीत कर दिया था बीज में अच्छी तरह मिलाने के बाद मैंने छाया में रख दिया था और सुकने के बाद मैंने इसको जो है खेत में छिटवात के और जुताई करवा दिया था ग्रेनवल मिला करके ग्रेनवल के साथ मिला करके और मैंने छिट दिया था और यह गहू मेरा 22 दिन का हो गया है और इसको जो है अभी कल हमने पानी में जो है एगरी हूमिक और एगरी ब्यासी मिला करके मैंने इसके सिचाई कराया है और आज मैं खात छीटने के लिए लाया हूँ, यह देखिए थोड़ा नलती दिखाईए, यह मेरा गेहू है, और यह मैं गेहू में खात तो छीट चुका हूँ, मगर यह मेरी आठ विस्सा की गटई है, चार विस्सा की धर, चार विस्सा की धर, और इसी में मैं खात छीटू या लिया है अब इस चार किलो यूरिया में हम मिलाएंगे इसमें एक्ग्री42 है एक्ग्री52 कमपनी का मैं एक्ग्री52 इसमें डालूँगा दोधकन क्योंकि यह जो अगर इसमें डोधकन हमें ग्री यह दाल देते हैं तो यह हमारी चार किलो यूरिया साथ किलो यूरिया की काम करेगी जो 46 परसंट इसमें नाइट्रोजन होता है जो हवा और धूप में उड़ जाता है इसको डालने के बाद यह पूरा का पूरा हंडेट परसंट हमारे फशल में लगेगा और उसके बाद मैं ग्रेनुवल पहले ही बुवाई के समय में डाल दिया था और एक्गरी ब्यासी और एक्गरी हुमिक से मैंने इसको सिचाई करा दिया हूँ और इसमें मिलाओंगा बढ़वार के लिए फशल को ताकत के लिए एक्गरी गोल्ड बेस्टीज का एक्गरी गोल्ड अब इसको म 3 त्रफ दकते हमने मिला लिया है – अब मैं इसमें एक्गरी घोल्ड मिला रहा हूं यह हैं मारा एक्गरी गोल्ड बस इतना ही मैं एक्गरी घोल्ड मिलाओंगा 10 ग्राम के To Right 10 ग्राम हमने एक्ग्री घोल्ड मिला लिया इसमें अब मैं इसको मिलाओंगा तो लोग देखिए हमने इस खेत में च्छिट रहा हूं और सबसे बढ़ी आया है कि यह आपका नेचुरल खेती देता है गवर्मेंट भी कर रही है कि खेती जो है आरगेनिक किया जाए और आरगेनिक खेती का मतलब है रुगया कर रहा है हमारा एग्री ब्यासी जो है पेस्टीज का जो प्रोड़क्ट है सुध नेचूरल है डीपी यूरिया की मात्रा कम होती जाएगी दिनों दिन और आपकी पैदावार बढ़ती जाएगी और यह आगे निखेती है हमारी जो भी बिमारी है जैसे कैंसर हुआ और सुगर हुआ ब आप चार से पांच किलो डाल रहा हूं इसलिए सभी को मैं किसान भाईयों को संदेश दिना चाहता हूं कि सभी लोग आर्गेनिक तरफ बढ़ें आर्गेनिक खेती करें और सुख और सम्रिद्धी लाएं वा सफ्त्र हैं विस्यों वेल्त थाइंकि बंद करा वाजिया झालने विस्यों झालने विसे मेझ लोगेनिक शि इसा when the the point of Time, ज्वम है जेढ विस्यों थे बंद करें ने करा वा द्रेशने में किन